आज हम इस video में आप लोगों को स्वतंत्रता दिवस से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न बताने वाले हैं। तो आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है, video को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, स्वतंत्र भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? यानी कि जब भारत आज़ाद हुआ था तो उसका प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? ऑप्शन ए है इंदिरा गांधी, ऑप्शन बी है लाल बहादुर शास्त्री और ऑप्शन सी है जवाहरलाल नेहरू और ऑप्शन डी है राजेंद्र प्रसाद। तो यहाँ पे ऑप्शन सी जो है वो सही है, जवाहरलाल नेहरू। स्वतंत्र भारत के प्रथम जो प्रधानमंत्री थे वो कौन थे? जवाहरलाल नेहरू थे। अब यहाँ पे हम आपको ऑप्शन को क्लियर कर देते हैं। इंदिरा गांधी जो थे वो तीसरे प्रधानमंत्री थे, ठीक है। दूसरा जो प्रधानमंत्री थे वो लाल बहादुर थे और प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? जवाहरलाल नेहरू थे। और ये डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो है वो राष्ट्रपति थे। क्या थे? राष्ट्रपति, राष्ट्रपति, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाता है? जैसे भारतीय स्वतंत्रता दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? ऑप्शन है चौदह अगस्त, ऑप्शन बी है पंद्रह अगस्त और ऑप्शन सी है चार जुलाई और ऑप्शन डी है पंद्रह जुलाई। कितना तारीख को भारत जो है वो अपना स्वतंत्रता दिवस मनाता है? तो यहाँ पे ऑप्शन बी जो है वो सही है, पंद्रह अगस्त को भारत अपना स्वतंत्रता दिवस मनाता है। और चौदह अगस्त को ये जो है चौदह अगस्त वो पाकिस्तान अपना स्वतंत्रता दिवस मनाता है। लेकिन यहाँ पे बता दें कि भारत और पाकिस्तान जो है वो आज़ादी के पहले एक साथ था, ठीक है, लेकिन ये आज़ादी के बाद जो है वो बंटवारा हुआ था, इसीलिए ये दोनों अपना आज़ादी मनाता है। लेकिन यहाँ पे बात ये सोचने वाली बात है कि पाकिस्तान जो है वो चौदह तारीख को क्यों मनाता है और पंद्रह तारीख को भारत क्यों मनाता है? आखिर दोनों आज़ाद एक बार हुआ था फिर भी। ये आप लोग अगर पता हो तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा, नहीं तो कमेंट करके आप पूछ सकते हैं, हम आपको बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत को किस वर्ष स्वतंत्र प्राप्त हुआ? ऑप्शन ए है उन्नीस सौ सैंतालीस, ऑप्शन बी है उन्नीस सौ पैंतीस और ऑप्शन सी उन्नीस सौ पचास और ऑप्शन डी है अठारह सौ सत्तावन। ये भी आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है क्योंकि सभी लोगों को ये पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत को स्वतंत्रता किस देश से प्राप्त हुआ? ऑप्शन ए है पुर्तगाल, ऑप्शन बी है फ्रांस और ऑप्शन सी है नीदरलैंड और ऑप्शन डी है यूनाइटेड किंगडम। ऑप्शन डी यहाँ पे सही है, यूनाइटेड किंगडम। भारत को स्वतंत्रता किस देश से प्राप्त हुआ? तो यूनाइटेड किंगडम से जो है वो भारत को स्वतंत्रता प्राप्त हुआ, ऑप्शन डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्रता दिवस पर राष्ट्रीय ध्वज फहराने का समारोह कहाँ होता है?
तो ऑप्शन ए जो है इंडिया गेट, ऑप्शन बी है gateway of India, option C है कुतुब मीनार और ऑप्शन डी है लाल किला। तो यहाँ पे ऑप्शन डी जो है वो सही है, लाल किला यानी रेड फोर्ट। रेड फोर्ट कहाँ है? तो न्यू दिल्ली में। बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये जो रेड फोर्ट है वो दिल्ली, तो दिल्ली नहीं न्यू दिल्ली इसका सही होगा। और स्वतंत्रता दिवस पर राष्ट्रीय ध्वज फहराने का समारोह कहाँ होता है? तो लाल किला पर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय ध्वज के रंग क्या है? यानी कि जो तिरंगा झंडा है उसका कलर क्या है? ऑप्शन ए है लाल, सफेद और नीला, ऑप्शन बी है हरा, सफेद और नारंगी, ऑप्शन डी है नीला, पीला और हरा, ऑप्शन यहाँ पे जो घ है यानी कि इंग्लिश में कहें तो डी, केसरिया, सफेद, हरा, एक नीला पहिया। तो यहाँ पे ऑप्शन डी जो है वो सही है, केसरिया, सफेद, हरा, एक नीला पहिया, यानी जो पहिया होता है वो नीला होता है, ये भी आपको बताना है। इसमें जो पहिया है उसको क्या कहा जाता है? तो अशोक चक्र कहा जाता है। और इसमें कितने तिलियां होता है? तो 24 तिलियां होता है। ठीक है, जो अशोक चक्र होता है इसमें कितने तिलियां होता है? तो 24 तिलियां होता है। नेक्स्ट है, भारतीय राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसने बनाया था या किसने किया था? भारत को जो राष्ट्रीय झंडा है, यहाँ पे हम आपको बताते हैं, ये जो झंडा है उसका डिजाइन कौन किए थे? तो इसका ऑप्शन ए है महात्मा गांधी, ऑप्शन बी है सुभाष चंद्र बोस और ऑप्शन सी है पिंगली वेंकैया और ऑप्शन डी है जवाहरलाल नेहरू। कौन किए थे राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन, किसने बनाया था? तो यहाँ पे ऑप्शन सी जो है वो सही है, पिंगली वेंकैया। पिंगली वेंकैया ने जो थे वो भारत का राष्ट्रीय ध्वज है उसका डिजाइन किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय ध्वज के मध्य में कौन सा चिन्ह होता है? तो आप लोगों को हम बता चुके हैं, ऑप्शन ए है सितार, ऑप्शन बी है वर्धमान और ऑप्शन सी है अशोक चक्र और ऑप्शन डी है ओम। क्या है? तो यहाँ पे ऑप्शन डी जो है वो सही है, अशोक चक्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रगान क्या है? भारत का जो है राष्ट्रगान क्या है, बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं इसमें। तो यहाँ पे हम बता देते हैं, ऑप्शन ए है वंदे मातरम, ऑप्शन बी है जन गण मन, ऑप्शन सी है सारे जहां से अच्छा और ऑप्शन डी है माँ तुझे सलाम। तो यहाँ पे ऑप्शन जो बी है जन गण मन, वो है भारत का राष्ट्रगान। ठीक है, और जन गण मन जो है उसको लिखे कौन थे, यानी कि उसका जो राइटर है उसको लेखक कौन है, तो इसका जो है वो रविंद्रनाथ टैगोर। कौन है? रविंद्रनाथ टैगोर। और ये वंदे मातरम, वंदे मातरम का कौन लिखे थे? तो बंकिम चंद्र चटर्जी जी, ये जो वंदे मातरम है वो लिखे थे बंकिम चंद्र चटर्जी। और जनगण को रविंद्रनाथ टैगोर। यहाँ पे और बता देते हैं कि जनगण गाने का ड्यूरेशन क्या है, समय क्या है, कितने समय में इसको गा देना है। तो ये जो है वो 52, 52 सेकेंड में, ए सी सी ओ सेकेंड। और ये वंदे मातरम का भी एक फिक्स टाइम होता है, तो ये जो है वो पैंसठ सेकेंड, पैंसठ, पैंसठ सेकेंड, सेकेंड में इसको गाना है वंदे मातरम को। और जनगण को बावन सेकेंड में, 52 सेकेंड। और राष्ट्रगान कौन है? तो जनगण है। और राष्ट्रगीत क्या है? तो वंदे मातरम है। ये आपको याद रखना है, कंफ्यूज हो जाते हैं बहुत लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रगान किसने लिखा? आ ही गया, राष्ट्रगान जो है वो किसने लिखा? ऑप्शन ए सरोजनी नायडू, ऑप्शन बी है रविंद्रनाथ टैगोर और ऑप्शन सी है कुवेंप, कुवेंप और ऑप्शन डी है बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय। तो यहाँ पे ऑप्शन बी देखिए, यहाँ पे आंसर भी यहाँ पे रह गया है, तो यहाँ पे ऑप्शन जो बी है वो सही है, रविंद्रनाथ टैगोर। ऑप्शन बी सही है, रविंद्रनाथ टैगोर। भारतीय राष्ट्रगान किसने लिखा था? तो रविंद्रनाथ टैगोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रगान को पूरा बजाने पर उसकी अवधि क्या होती है? यानी कि उसका जो समय होता है वो कितना होता है? भारतीय राष्ट्रगान को पूरा बजाने पर उसकी अवधि यानी उसका समय, ड्यूरेशन जिसको इंग्लिश में बोला जाता है, वो कितना होता है? ऑप्शन ए बावन सेकेंड, ऑप्शन बी है अड़तालीस सेकेंड और ऑप्शन सी है साठ सेकेंड और ऑप्शन डी है पैंतालीस सेकेंड। तो यहाँ पे ऑप्शन ए जो है वो सही है, बावन सेकेंड में जन गण मन यानी जन गण मन जो है उसको पूरा कंप्लीट कर देना है। और वंदे मातरम जो है, ठीक है, राष्ट्रगीत, उसको, उसके जो गाने का जो समय है वो कितना है? पैंसठ सेकेंड वंदे मातरम को, और जन गण मन जो है उसको बावन सेकेंड में गाना रहता है। तो ये छोटा सा video समाप्त होता है। आप लोगों को कैसा लगा ये video कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकन जरूर दबा दीजिएगा और दोस्तों के साथ video को शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। मिलेंगे किसी दूसरे video में, तब तक के लिए धन्यवाद।